भैया मुख्य उद्देश्य सिंपल है कि अग्निवीर की जागरूकता जनता के बीच में और वो उन लोगों के बीच में पहुंचना जरूरी है जो जानते ही नहीं है कि अग्निवीर स्कीम क्या है। अग्निवीर स्कीम में आज साढ़े सत्रह साल की उम्र से लेके इक्कीस साल तक ही व्यक्ति भर्ती दे सकता है, जो पहले तेईस साल हुआ करती थी। ग्यारह लाख दे के आप क्या कर रहे हो? चार साल बाद जब वो निकल जाएगा तो ग्यारह लाख से क्या घर चलता है क्या? तीसरी बात, जो सत्तर हजार भर्ती हुआ करती थी आप उसे चालीस पे लेकर आ गए, मतलब पिचहत्तर परसेंट को बाहर निकाल दिया। तो आपको मैं ये पूछना चाहता हूं, आपसे ये शेयर करना चाहता हूं कि आपके थ्रू ये बात जनता भी पूछे कि ये स्कीम सही है, इस देश के लिए ठीक है? क्योंकि एक नौजवान को ट्रेन होने में सात से आठ साल लगते हैं, आप चार साल में एक फौजी को तैयार कर पा रहे हो, ये मैं नहीं कह रहा हूं, आप फौजी से पूछिए, उन्होंने मुझसे कहा कि भैया सात से आठ साल में एक अच्छा फौजी तैयार होता है। तो देश सुरक्षित है? ऐसे तो बिल्कुल नहीं है। और सबसे मुख्य बात आप ये सोचिए, भावना। पहले फौजी एक भाव से जाता था, देश की सेवा करनी है, मिट्टी की सेवा करनी है। अब आप उनसे खुद ही पूछिए, मुझसे मत पूछिए, जाइए पूछिए उनसे कि वो उस भावना से अब जाएगा, क्योंकि उसे पता है वो भावना ही खत्म कर दी इन लोगों ने। क्योंकि उसे पता था कि हम सेना के लिए जान देंगे तो सेना हमारे परिवार का ख्याल रखेगी, अगर हम सेना के लिए गोली खाएंगे तो वो सेना हमारे परिवार का ख्याल रखेगी। आज पुरानी स्कीम में मेडिकल फैसिलिटी थी, पेंशन फैसिलिटी थी, ग्रेचुटी थी और सबसे बड़ी बात सिक्योरिटी थी। वो सिक्योरिटी क्या, अगर छाती पर गोली खाई तो हमारे आर्मी के लोग, हमारे भाई बैठे हैं, हमारे परिवार का ख्याल रखें।
अच्छा, राहुल गांधी जी किस तरीके से अग्निवीर भर्ती की परीक्षा कर तैयारी करने वाले बच्चों के लिए हाँ, किस तरीके से आवाज उठा रहे हैं?
नहीं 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 नहीं, आप समझिए, वो आवाज उठा रहे हैं इसी तरीके से जैसे आज मैंने यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, कुछ हरियाणा में चल रही है, कुछ छत्तीसगढ़ में चल रही है। हम सब लोग इसके बारे में जागरूकता फैला रहे हैं कि लोग चर्चा करें ये क्या है। और राहुल गांधी जी उन सभी से मिल रहे हैं और उनसे पूछ रहे हैं रूबरू कि ये सही है कि गलत है।
सर, प्राय ये देखा गया है कि सरकार बदलती है तो एक दूसरे के फैसले जो लेते हैं उनका विरोध करती है। क्या कांग्रेस सरकार यदि देश में आती है तो कहीं ना कहीं ये योजना खत्म कर दी जाए?
खत्म। ये राहुल जी बोलते हुए चल रहे हैं कि इस योजना को ही खत्म कर देंगे अगर हम सरकार बनाते हैं।
अच्छा, मोहन यादव जी ने अभी एक और घोषणा की है मुरैना में, उन्होंने ये कहा कि अग्निवीर की तैयारी करने वाले जो परीक्षार्थी है उनके लिए एक साल के लिए एक घंटे की निःशुल्क कोचिंग दी जाएगी।
आप पहले जाके उनसे पुरानी योजना के बारे में पूछो कि पुरानी योजना का लाभ अभी मिल पा रहा है कि नहीं, कि ये ऐसे ही जैसे मामा देके गए थे जुमले और ये भी जुमले देने में लगे हुए हैं। आप तो मेन चीज इस माध्यम से एक चीज और याद आई, इनको कहा गया था रिजर्वेशन देंगे, वो भी नहीं मिल रहा है पी सी सी में। ये बहुत मुद्दे की बात है कि पहले आर्मी के लोगों को रिजर्वेशन मिलता था, अभी जो अग्निवीर स्कीम से गए उनको रिजर्वेशन भी नहीं।
तो सर, कहीं ना कहीं आप ये सोचते हैं कि यदि आपकी बात अग्निवीरों के साथ जो अन्याय हो रहा है यदि ये नहीं होता है तो आप इस आंदोलन को कहाँ तक ले जाना चाहेंगे?
हम्म देखिए, आंदोलन जहां तक राहुल गांधी जी लेके जाएंगे हम उनके साथ हैं। हमारा जो मुख्य काम है आवाज उठाना, लोगों को बताना, जागरूक करना, वो हम कर रहे हैं।
तो अग्निवीर भर्ती प्रक्रिया जब तक बंद नहीं होगी और स्थायी रूप से सैनिक वहां पर नहीं होंगे तब तक आप ये आंदोलन चलाते रहेंगे।
हम आंदोलन चलाएंगे पर भाइयों के साथ चलाएंगे, क्योंकि ये आंदोलन पार्टी आंदोलन नहीं है, ये आंदोलन उन भाइयों का है जो इस आंदोलन में खुद शामिल है। हमारा काम है खड़ा होना। विपक्ष का काम होता है कि जब कोई ऐसी आवाज उठती है तो उसमें वो साथ है कि नहीं है, हम उनके साथ खड़े हुए हैं।
बीजेपी कहीं ये कह सकती है कि कांग्रेस रोटियां सेक रही है इसको लेकर।
देखिए, राजनीतिक बातें आप मुझसे पूछो, मैं आपको राजनीतिक जवाब दूं तो इस मुद्दे के लिए अच्छा नहीं होगा, क्योंकि ये देश हित का मुद्दा है।
भर्ती का बड़ा शोर मचाया जा रहा है और युवा बता रहे हैं कि नाराज हैं,
देखो भैया, पहले जब परमानेंट भर्ती हुआ करती थी ना, तब अपने ग्वालियर ए आर ओ से ले लो तो करीबन साठ से सत्तर हज़ार बंदा फॉर्म अप्लाई करता था ग्वालियर ए आर ओ के लिए कि भर्ती देखने जाना। सागर में हुआ करती थी, अपनी शिवपुरी में भी हुई है दो हज़ार उन्नीस में, तब सत्तर हज़ार बंदा कम से कम फॉर्म डालता था तो भर्ती देखने जाता था। अभी जो ऑनलाइन टेस्ट कराया है ना अप्रैल में, जो फर्स्ट ऑनलाइन टेस्ट हुआ है, इसमें अठारह हज़ार बंदों ने अप्लाई किया है। कहाँ सत्तर हज़ार, कहाँ अठारह हज़ार अप्लाई कर रहे हैं। मतलब इंटरेस्ट ही खत्म हो गया है बंदा का क्या। और आज बाई चांस जैसे एग्जांपल बंदा भर्ती हो जाता है तो पता है गली वाले क्या कहते हैं, चार साल की नौकरी में गो है ये बोलते हैं।
आप आपने भी अग्निवीर का फॉर्म डाला हुआ था, भर्ती आपने भी देखी थी, मेडिकल हुआ, क्या था?
मैंने अभी आ, मैंने रिलेशन भर्ती देखी है। आ, अभी आ, मेरा सौ का फिजिकल है, अभी मेरा रिटर्न बाकी है, मेडिकल वगैरह सब हो गया है।
मतलब सरकार की योजना है इससे संतुष्ट नहीं होंगे,
संतुष्ट तो नहीं है भैया, क्योंकि ये पच्चीस परसेंट भाई परमानेंट कर रहे हैं और इसको बढ़ा के अगर सेवेंटी फाइव कर दें तब भी ठीक है। और एज एज का भी थोड़ा सिस्टम ख़राब है, इक्कीस ले रहा है, मेरी लास्ट भर्ती है, पहले तेईस हुआ करती थी टेक्निकल और क्लर्क वगैरह की।
तो आप लोग अब क्या करने की तैयारी में हैं?
कुछ नहीं, जो राहुल गांधी सर है ना, उनने न्याय यात्रा निकाली है, तो मैंने यूट्यूब पे देख रहा था ऐसे ही, तो उन्होंने अग्निवीर योजना का और ये मेरा जो पेंडिंग एग्ज़ाम है ना उसका मतलब मुद्दा उठाया है। तो मैंने देखा, मैंने कि ठीक है। फिर मेरे को मतलब मितिन भैया का साथ मिला, तो मितिन भैया ने कहा एक बार अपन आंदोलन भी करेंगे, वो आएंगे, उनसे मिलवाएंगे आपको, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में चलो अपनी बातें रखो और अपन ये धरना वगैरह प्रदर्शन करेंगे।
जी, मूल कहाँ के रहने वाले हो वैसे?
मैं भिंड का हूँ।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।